नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा Dictation है Chattisgarh Vidhan Sabha Sachivalya Reporter भर्ती 2020, गति 140 शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। दुनिया की छत भारतीय हिमालय को घेरे हुए भौतिक भौगोलिक क्षेत्र का प्रतीकात्मक नाम है। विराम। यह ताजे पानी के ग्लेशियरों का स्थान है तथा उन प्रमुख एशियाई नदियों का प्राथमिक स्रोत है जिन्होंने प्रारंभिक मानव सभ्यता के समय से जीवन को थामे रखा है। विराम। आधुनिक समय में ये मीठे पानी के ग्लेशियर अभी भी पानी के प्राथमिक स्रोत हैं और इस तरह एक अरब से अधिक एशियाई लोगों के लिए, विशेष रूप से लद्दाख के आदिवासी समुदायों के लिए कल्याणकारी हैं, जो ऊंचाई वाले बर्फीले रेगिस्तान में ग्लेशियरों से पिघलने पानी पर आश्रित रहे हैं। विराम। पैरा। हिमालय की वाटरशेड के उत्तरी छोर पर स्थित लद्दाख अपनी विशिष्ट भौगोलिक और जलवायु पहचान रखता है। विराम। बर्फीले रेगिस्तान के रूप में जाना जाने वाला लद्दाख औसत 3000 मीटर की ऊंचाई पर 96,701 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है, जहां 100 मिलीलीटर मीटर वार्षिक वर्षा होती है तथा चरम तापमान माइनस तीस से तीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। अक्टूबर से मार्च तक प्रांत का अधिकांश भाग सर्दी की जकड़ में रहता है। वर्षा का केवल एक तिहाई समय खेती के कामों के लिए बचता है। इस इलाके के गांव पानी की किसी धारा के किनारे या झरनों के आसपास बसे हुए हैं और गर्मियों में बर्फ के पिघलने से मिलने वाले पानी उपयोग करते हैं। विराम। इसके पारिस्थितिकी तंत्र की सेवाओं और ऐतिहासिक संदर्भों के बावजूद लापरवाह मानवीय हस्तक्षेप और वैश्विक जलवायु परिवर्तन ने इस क्षेत्र को जबरदस्त तरीके से प्रभावित किया है। खासकर ऊंचाई वाले इलाकों में तेजी से बढ़ रही वार्मिंग के कारण वर्तमान में हिमालय के ग्लेशियर प्रतिवर्ष कुछ मीटर से लेकर दसियों मीटर तक की खतरनाक दर से पीछे खिसक रहे हैं। बारिश कम होने, औसत तापमान बढ़ने और ग्लेशियर के पानी की कमी से कुछ हिमालयी गांव अब धीरे धीरे उजड़ रहे हैं। विराम। कृषि भूमि बर्बाद हो रही है। इससे तीन प्रमुख आधुनिक मुद्दे उठ खड़े हुए हैं: पानी की कमी, इमारतों के अंदर के तापमान में गिरावट तथा कृषि आधारित मूल अर्थव्यवस्था में बदलाव के कारण लद्दाख से युवाओं का पलायन। इन उभरते मुद्दों को सामने सामना करने के लिए भारत सरकार का जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने Himalayan institute of alternatives Ladakh संगठन के साथ मिलकर नवंबर 2019 से लद्दाख के जनजातीय समुदायों के अनुसंधान, प्रलेखन और विकास के लिए एक परियोजना शुरू की है। विराम। इस महत्वपूर्ण परियोजना के घटकों में से एक है बर्फ के स्तूपों, आइस स्तूप्स के माध्यम से परित्यक्त गांवों का पुनर्वास। स्टॉप।
यह परियोजना स्थानीय लोगों, इसी काम की विशेषता और अनुभव रखने वाले संगठनों, गैर सरकारी संगठनों और सरकार के बीच साझा प्रयासों का एक नमूना बन गई है विराम। वर्ष 2013 की सर्दियों में इस विचार को मूर्त रूप देते हुए सेम सेकमोल स्कूल में पहला प्रोटोटाइप आइस स्तूप बनाया गया था। परंपरागत प्रथाओं और चुयांग नारफेल के कृत्रिम ग्लेशियरों पर किए गए काम से प्रेरणा लेते हुए लद्दाख के विभिन्न स्थानों पर आइस स्तूप डिजाइन किए गए हैं विराम। जनजातीय मामलों के मंत्रालय और सोकमेल में संयुक्त प्रयासों से यह परियोजना तथा ग्लेशियर ग्राफ्टिंग की कला का लंबा सफ़र तय कर चुकी है विराम। समान विचारधारा वाले व्यक्तियों और संगठनों से विचारों तथा तकनीकी मदद से भारत और विदेशों में आइस स्तूप के निर्माण की प्रक्रिया में काफ़ी सुधार हुआ है विराम। वर्ष 2019-20 की सर्दियों में लद्दाख में विभिन्न कार्यशालाओं, प्रशिक्षण सत्रों और वृक्षारोपण अभियानों के जरिए ग्रामीण स्तर के 250 हितधारकों को प्रक्रियाओं में प्रशिक्षित किया गया और इस मुद्दे पर जागरूकता पैदा की गई विराम। इस वर्ष सर्दियों के दौरान परियोजना और भागीदारी निभा रहे ग्रामीण लगभग 75 मिलियन लीटर पानी का संरक्षण करने में सक्षम रहे और पहले लद्दाख आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल जैसी पर्यावरण पर्यटन गतिविधियों ने स्थानीय युवाओं को इको एंटरप्रेन्योरशिप में शामिल होने का अवसर दिया। पैरा। इस साल कूलम गांव से यह परियोजना शुरू हुई। यह गांव लेह से 50 किलोमीटर दूर स्थित है जो क्रमशः सात और चार परिवारों की दो बस्तियां अपर और लोअर कूलम में विभक्त है विराम। ऊपरी घाटी में ग्लेशियरों के घटने से त्रस्त ऊपर कूलाम के सभी परिवार 2012 में गांव छोड़कर पास के नगर केंद्र उपशी चले गए विराम। इन लोगों ने खेती बाड़ी के अपने पारंपरिक काम को छोड़ दिया है और दैनिक मजदूर के रूप में काम कर रहे हैं या रोजमर्रा की ज़रूरतों की चीज़ों की दुकान चलाकर जीवन यापन कर रहे हैं विराम। यह परियोजना नवंबर 2019 से फरवरी 2024 तक चार महीने की अवधि के लिए लागू की गई थी विराम। परियोजना को लागू करने से पहले इलाके का सर्वेक्षण किया गया और माप के लिए गए जिनके आधार पर इसकी योजना तैयार की गई। इसके बाद लोगों की ज़रूरतों को पहचानने और परियोजना में उनके विचारों को शामिल करने के लिए गांव और सामुदायिक स्तर पर बैठकें हुई विराम। योजना खुद ग्रामीणों द्वारा चलाई गई थी जिनमें काफ़ी भूमिकाओं को परिभाषित किया गया था ताकि इस परियोजना में उसके हितधारकों को शामिल किया जा सके विराम। और कूलम के पूर्व निवासियों की योग्यता बढ़ाकर उनका क्षमतावर्धन किया जा सके। पैरा। परियोजना क्रियान्वयन के पहले चरण में कूलम के निवासियों जो स्थानीय रूप से कुलम्पा कहते हैं, की सहायता से आइस स्तूपों के लिए उपकरण लगाए गए, हेडवर्क बनाया गया, पाइपलाइन बिछाई गई और गुंबद संरचनाएं बनाई गईं। इससे ग्रामीणों को प्रक्रिया का अनुभव मिला और इस प्रकार सभी हितधारक स्तरों पर उनकी सक्रिय भागीदारी को प्रेरित किया गया विराम। अगले कुछ महीनों के दौरान फरवरी के मध्य तक ऊपरी कूलाम द्वारा 45 फुट ऊंचा आइस स्तूप बनाया गया। लद्दाखी सर्दियों के चरम तापमान के कारण पाइपों में पानी जमा हो जाने, उपकरणों के टूट-फूट जाने तथा हेडवर्क में पानी के प्रवाह कम होने सहित कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा, लेकिन हर बार उनका एक नया स्वदेशी सामान खोज लिया गया विराम। इस वर्ष की सीख अगले वर्ष के लिए संपत्ति बन जाएगी। निर्माण के मौसम के अंत में आइस स्तूप संरचना तीन लाख लीटर पानी का संरक्षण कर सकी विराम। यह संरचना अप्रैल के अंत में पिघल गई, लेकिन तब तक उसने कूलम के खेतों के लिए अत्यंत जरूरी पानी उपलब्ध करा दिया विराम। पानी के कमी के मुद्दे का सामना करने और उसका समाधान खोजने से इस परियोजना में कुलम्पा के निवेश पर जबरदस्त प्रभाव पड़ा है विराम। आने वाले वर्षों में यह परियोजना जल प्रबंधन रणनीतियों से आगे बढ़कर एक समग्र ग्राम पुनर्वास मॉडल तक अपनी पहुंच को विस्तार देने की कल्पना करती है विराम। आइस स्तूपों ने लद्दाख के आदिवासी गांवों की न केवल प्यास बुझाने का मार्ग प्रशस्त किया, बल्कि आदिवासी ग्रामीणों के लिए आत्मनिर्भरता मार्ग भी प्रशस्त किया पूर्ण विराम। तो कैसी लगी आप सभी को Dictation, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।